मेडिकल से जुड़ी सभी लेटेस्ट अपडेट पाने के लिए सब्सक्राइब कीजिए health tips medical knowledge YouTube channel को।
वेलकम दोस्तों, हमारे YouTube channel health tips medical knowledge में आपका बहुत बहुत स्वागत है दोस्तों। दोस्तों मैं हूं हेमंत और आपके लिए लेके आया हूं आज काफी इंपॉर्टेंट पॉइंट्स हैं जो कि हर बार कॉम्पिटिटिव एग्जाम में यहां से क्वेश्चन पूछे जाते हैं। दोस्तों अगर आप हमारे यूट्यूब चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए और पास में एक बेल आइकन है उसे प्रेस कर दीजिए। दोस्तों हमारी जो HTMK ACADEMY यानी कि हमारे Health tips medical knowledge ने एक एप्लीकेशन को लॉन्च किया है, वहां पर आप C H O, A N M, NORCET और जी एन एम की तैयारी आप वहां से कर सकते हैं। दोस्तों सबसे इंपॉर्टेंट बात है कि अभी नॉर्सेट का एग्जाम आ चुका है और नॉर्सेट की अगर आपको तैयारी करनी है यानी कि नॉर्सेट के इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आपको देखने हैं तो आप HTMK ACADEMY को तुरंत डाउनलोड कर लीजिए और आप वहां पर बिल्कुल लोवेस्ट प्राइस में यानी कि दो सौ रुपए में, दो सौ रुपए में पांच महीने तक और दो सौ पचास रुपए में छह महीने तक पूरे आप पूरे टेस्ट को असेस कर सकते हैं। दोस्तों वहां पर तीस से ज्यादा टेस्ट हैं और पांच सौ से ज्यादा पांच सौ से ज्यादा इमेज बेस्ड क्वेश्चन है, तो आप तुरंत डाउनलोड कर लीजिए और अपने फ्रेंड को भी शेयर करिए। दोस्तों मैं आपको यकीन नहीं मानेगा, एक बार आप डाउनलोड करके देख लीजिए, आपको लगेगा वाकई में बहुत ही अच्छा ऐप है। यहाँ पर आप दोस्तों काफी कम से कम चार से पांच टेस्ट मैंने फ्री में ओपन कर रखे हैं, आप फ्री टेस्ट को भी आप नॉर्सेट देखकर एंजॉय कर सकते हैं। तो आप जल्दी से डाउनलोड कर लीजिए HTMK ACADEMY application from Google Play Store. अगर आप डाउनलोड करना चाहते हैं तो नीचे ही यहाँ पर इस वीडियो के नीचे एक लिंक भी है, आप वहां से भी HTMK ACADEMY को आप डाउनलोड कर सकते हैं। तो चलते हैं दोस्तों, देख लेते हैं कौन कौन से इंपॉर्टेंट इंपॉर्टेंट पॉइंट्स हैं यानी कि जो एग्जाम। तो दोस्तों आज जो अपन बात करने वाले हैं वो बात करने वाले हैं कि हॉस्पिटल के अंदर कौन सी गैसेस को किस पाइप में यूज करते हैं और कौन सी मेडिसिन के साथ में ड्रग इंटरेक्शन होता है। यहाँ के इसके बारे में कई बार कॉम्पिटिटिव एग्जाम में क्वेश्चन पूछे हुए हैं। पहले भी नॉर्सेट में क्वेश्चन पूछा हुआ है कि कौन से पाइप के अंदर कौन सी गैस होती है, तो इस बारे में आज अपन चर्चा करने वाले हैं। काफी इंपॉर्टेंट पॉइंट है, हर कॉम्पिटिटिव एग्जाम में यहाँ से क्वेश्चन पूछे जाते हैं जो भी AIIMS का होता है उसके अंदर। बात कर लेते हैं अपन, यहाँ पर सीधा चलते हैं अपन पाइप्स के बारे में। पिछली बार जो, जो पाइप जो इसका क्वेश्चन पूछा गया था, पिछली बार भी यहाँ से क्वेश्चन पूछा गया था। ये, ये क्वेश्चन मैंने ऊपर लिख रखा है यहाँ पर नॉर्सेट का कि नाइट्रस ऑक्साइड कौन से कलर के, यहाँ एक इमेज दे दिया गया था, उसमें एक ब्लू कलर का एक पाइप दे दिया गया था और पूछा गया था कि इसके अंदर कौन सी ऑक्सीजन है, तो यानी कि सॉरी कौन सी गैस है। जैसे ये मान लो ब्लू कलर का है तो इसके अंदर कौन सी गैस रहेगी, क्योंकि हॉस्पिटल में जब आपने देखा होगा कि हॉस्पिटल के अंदर जब जाते हैं तो वहां पर सेंट्रल सप्लाई होती है और सेंट्रल सप्लाई के अंदर क्या होते हैं, पाइप्स लगे होते हैं। तो जो पाइप्स लगे होते हैं वो कलर कोड के अनुसार होते हैं। दोस्तों मैं आपको ये जो कलर कोड है ये स्टैंडर्ड प्रोटोकॉल के अंतर्गत मैं आपको बता रहा हूं, जो कि AIIMS के अंदर जो स्टैंडर्ड प्रोटोकॉल्स को फॉलो किए जाते हैं उस प्रोटोकॉल के अंतर्गत मैं आपको बता रहा हूं कौन से पाइप के अंदर कौन सी गैस होती है। अगर बात करें यहाँ पर, तो यहाँ पर अगर बात करें अपन तो ये येलो वाले में, येलो के अंदर वैक्यूम होता है। क्या होता है इसके अंदर? वैक्यूम होता है।
वैक्यूम का मतलब जानते हो ना, यानी कि कहें तो वैसे कहें तो अपन सक्शन, इसके अंदर क्या होता है, सक्शन होता है। तो आपसे अगर क्वेश्चन पूछ लिया जाए कि येलो कलर वाले, येलो कलर वाले जो पाइप के अंदर क्या होता है, तो इसके अंदर होता है वैक्यूम। यानी कि जब आप ट्रैकियोस्टोमी का सक्शन करते हैं तो जो हम जो सक्शन जो ट्यूब लगाते हैं वो येलो कलर वाले पोर्ट के अंदर हम लगाते हैं। बात करें नेक्स्ट, अगर ये ये जो ब्लैक कलर है, आप बात करें ये ब्लैक कलर है, जो ब्लैक कलर है इसके अंदर पाई जाती है, इसके अंदर क्या पाई जाती है, इसके अंदर पाई जाती है एयर। एयर यानी कि रूम एयर की बात करें अपन, यानी कि जो रूम एयर होती है इसके अंदर पाई जाती है रूम एयर। अब भाई देखो एयर की बात करें तो यहाँ पर देखो क्या होता है कि एयर की वैसे मोस्टली जरूरत, ये जो पाइप है मोस्टली कम यूज में आता है, लेकिन जो ब्लैक कलर का जो पाइप होता है इसके अंदर एयर पाई जाती है, यानी कि जो नॉर्मल जो एयर है जिसके अंदर 21% ऑक्सीजन है वो एयर यहाँ पर पाई जाती है। नेक्स्ट बात करें यहाँ पर, अगर आपसे ये ब्लू कलर का पूछ लिया जाए कि ब्लू कलर में क्या पाया जाता है, तो जो ब्लू कलर का यहाँ पर आप इमेज देख रहे होंगे, इस ब्लू कलर के अंदर पाई जाती है नाइट्रस ऑक्साइड। क्या पाई जाती है इसके अंदर? नाइट्रस ऑक्साइड। जो नाइट्रस ऑक्साइड गैस होती है इसके अंदर पाई जाती है ब्लू कलर वाले में। नेक्स्ट ये इंपॉर्टेंट है, इसके अंदर कौन सी पाई जाती है? इसके अंदर पाई जाती है ऑक्सीजन। इसके अंदर जो पाई जाती है वो पाई जाती है यहाँ पर ऑक्सीजन। दोस्तों ये स्टैंडर्ड प्रोटोकॉल है, आप जैसे गूगल पे सर्च करेंगे तो आपको डिफरेंट डिफरेंट प्रोटोकॉल्स आपको दिखाई देंगे, लेकिन जो मैंने बताया है आपको एक स्टैंडर्ड प्रोटोकॉल है जो कि AIIMS के अंदर फॉलो होता है। तो यहाँ पर जो ऑक्सीजन होती है वो कौन से में होती है? व्हाइट पाइप में होती है। तो ये आप एग्जाम में इसके ऊपर आप ध्यान रख लें कि इस बार भी एग्जाम में आपसे पूछा जा सकता है। और अगर बात करें अपन बात करें अपन यहाँ पर कार्बन डाइऑक्साइड की, तो कार्बन डाइऑक्साइड ग्रे कलर के वाले में होती है। ग्रे कलर का जो पाइप होता है उसके अंदर होती है CO2 यानी कि कार्बन डाइऑक्साइड। मैं आपको इस टेबल को अभी लिखवा लेता हूँ, लिखा देता हूँ, आप लिख लो इसको। देखो ऑक्सीजन किसमें होती है? ऑक्सीजन होती है वो किसमें होती है? व्हाइट कलर के पाइप के अंदर। जो पाइप होता है वो व्हाइट कलर के अंदर होती है। बात करें नाइट्रस ऑक्साइड की, जो कि NORCET 2020 के अंदर ये क्वेश्चन पूछा गया था NORCET, तो ये किसमें होती है? ये होती है ब्लू कलर के अंदर। सक्शन की बात करें तो सक्शन किसके अंदर होती है? येलो कलर के अंतर्गत। एयर ब्लैक कलर के अंतर्गत और CO2, CO2 ग्रे कलर के अंतर्गत, यानी कि जो CO2 होती है वो ग्रे कलर के पोर्ट में होती है। तो आप ध्यान से देख लो इसको, क्योंकि आपसे हो सकता है एग्जाम में क्वेश्चन यहाँ से जरूर पूछा जाए, तो आप इस चीज को जरूर ध्यान में रख लेना, क्योंकि यहाँ से क्वेश्चन आपको एग्जाम में पूछा जा सकता है। ये चीजें बुक्स में नहीं मिलेगी आपको। चलते अपन देख लेते हैं। अब मैं आज आपको एक और टॉपिक के बारे में बात करने वाला हूं जो काफी इंपॉर्टेंट है, वो है ड्रग इंटरेक्शन के बारे में। ड्रग इंटरेक्शन, ड्रग इंटरेक्शन यहां से भी कई बार कॉम्पिटिटिव एग्जाम में क्वेश्चन पूछा जाता है। ड्रग इंटरेक्शन दो प्रकार की ड्रग इंटरेक्शन होती है, एक तो होती है इन विट्रो, इन विट्रो इन विट्रो, इन विट्रो का मतलब जानते हो ना, इन विट्रो एक होती है इन वीवो, इन वीवो, ठीक है। ये काफी इंपॉर्टेंट जो ड्रग इंटरेक्शन की अगर बात करें अपन, तो जो दो इंपॉर्टेंट ड्रग इंटरेक्शन होती है, एक तो होती है इन विट्रो और एक होती है इन वीवो। इन विट्रो का मतलब जैसे आपने सिरिंज भरा, ये सिरिंज लिया और इस सिरिंज में एक सिरिंज से दूसरी दवा आपने ले ली, ये प्रेसिपिटेट हो गया, यानी कि बॉडी के बाहर होती है उसे इन विट्रो कहते हैं, और बॉडी के अंदर होती है उसे जो बॉडी होती है उसके अंदर उसको होती है उसे कहते हैं अपन इन वीवो। जैसे मान लो आपने मेरे को दवा लगाई और आपने दूसरी दवा भी लगा दी, दोनों की मोरी, मेरी बॉडी के अंदर जो ड्रग इंटरेक्शन हो गया उसे कहते हैं अपन इन वीवो। तो चलते हैं अपन देख लेते हैं कौन कौन सी ड्रग के साथ में कौन कौन सी ड्रग का इंटरेक्शन होता है। बात कर लेते हैं, मैं आपको समझाने वाला हूं ये ये सब क्या है, इन विट्रो। ये क्या है, इन विट्रो। इन विट्रो का मतलब जानते हो, इन विट्रो, इन विट्रो मतलब आपने जैसे मान लो ये वाइल में से आपने दवा निकाली और दवा इस दवा निकाल के ये दवा लगा दी और हो सक और दूसरी वाइल में से आपने दवा निकाल ली, तो उन दोनों दवाओं के बीच में जो रिएक्शन होता है उसे कहते हैं अपन इन विट्रो रिएक्शन। तो ये इन विट्रो जो ड्रग इंटरेक्शन होता है, देखो पेंटा जो यहाँ पर मैं आपको ये बताने वाला हूं कि जो कौन सी ड्रग के साथ में कौन सी जो कौन सा ड्रग है किसके अंदर डिसोल्व करेंगे। इसके बाद में मैं ड्रग रिएक्शन के बारे में बताऊंगा किसके साथ में वो रिएक्शन करती है, यहाँ पर समझाने वाला हूं। देखो बात करें अपन यहाँ पर, देखो पेंटाप्रोजोल, जो पेंटाप्रोजोल है ये कंपेटेबल है, कंपेटेबल, कंपेटेबल, ये ध्यान रख लेना, कंपेटेबल। कई बार ऐसे, तो यहाँ पर मैं आपको बताने वाला हूं कंपेटेबल। देखो कंपेटेबल पेंटाप्रोजोल है, ये डिस्टिल वाटर के साथ कंपेटेबल है, यानी कि जो डिस्टिल वाटर के साथ में से घोल सकते हैं। अगर पेंटाप्रोजोल को आपने किसी और दूसरे के साथ घोला तो ये क्या हो जाता है, ये प्रेसिपिटेट हो जाता है। यहाँ पर बात करें अपन कंपेटेबल की। नेक्स्ट बात करें अपन यहाँ पर बीसीजी वैक्सीन, जो बीसीजी वैक्सीन है वो, वो कंपेटेबल है किसके साथ में, नॉर्मल सलाइन के साथ में। इसके ऊपर स्टार लगा लेना, ये एग्जाम में क्वेश्चन पूछा हुआ है कि बीसीजी किसके साथ में कंपेटेबल है, तो ये नॉर्मल सलाइन के साथ में कंपेटेबल है, यानी कि नॉर्मल सलाइन के साथ में इसको घोलना पड़ता है। नेक्स्ट बात कर लेते हैं अपन फेनिटोइन, ये काफी इंपॉर्टेंट है। जो फेनिटोइन की अगर बात करें तो जो फेनिटोइन है ये किसके साथ में कंपेटेबल है, डिस्टिल वाटर और नॉर्मल सलाइन के साथ में। और मैं अभी आपको आपको समझा देता हूँ फेनोटोइन का रिएक्शन किस किस के साथ में होता है। जो फेनिटोइन होता है, फेनिटोइन, ये जो फेनिटोइन मेडिसिन है ये रिएक्शन किस किस के साथ में करता है। देखो ये फेनिटोइन जो है हर मेडिसिन के साथ में रिएक्शन करता है, डेक्सट्रोज के साथ में रिएक्शन करेगा, डेक्सट्रोज के साथ में ये प्रेसिपिटेट हो जाएगा, ठीक है। नेक्स्ट बात करें अपन आरएल के साथ में ये प्रेसिपिटेट हो जाएगा, आरएल के साथ में इसकी रिएक्शन होगी, है ना। इसके बाद में पेंटाप्रोजोल के साथ में इसकी रिएक्शन होगी, पेंटाप्रोजोल के साथ में इसकी रिएक्शन होगी। और यहाँ कर, यहाँ की बात करें पैरासीटामोल के साथ में इसकी भी रिएक्शन होगी, ठीक है। यानी कि जो फेनिटोइन है ये इनके साथ में कंपेटेबल नहीं है, यानी कि इनकी इन मेडिसिन के साथ में हम फेनिटोइन को नहीं लगा सकते हैं। अगर आपने एक सिरिंज में या एक बोतल के अंदर आपने फेनिटोइन डाल दिया और उसके अंदर डेक्सट्रोज भी है तो पूरा वो क्या हो जाएगा, प्रेसिपिटेट हो जाएगा, पूरा वो एक तरह से फट जाएगा। मैं एक ये हो गया इनके, ये है ड्रग इंटरेक्शन। ये क्या है, ड्रग इंटरेक्शन, ध्यान रखना ड्रग इंटरेक्शन यानी कि जो फेनिटोइन है इन ड्रग से इंटरेक्ट करता है, इन ड्रग से इंटरेक्ट करता है। अब मैं आपको यहाँ पर पेंटाप्रोजोल का भी बता देता हूँ। पेंटाप्रोजोल, पेंटाप्राजोल ये किस किस से इंटरेक्ट करता है, ये आरएल से इंटरेक्ट करता है, डीएनएस से ये इंटरेक्ट करता है। आप इनके साथ में कतई ही मिक्स ना करें पेंटाप्रोजोल को। यहां तक कि ये अमाइनो ग्लाइकोसाइड के साथ भी, अमाइनो ग्लाइकोसाइड, ग्लाइकोसाइड जानते हो ना, अमाइनो ग्लाइकोसाइड जानते हो, जैसे कि कौन से, अमिकासिन, जेंटामाइसिन, इनके साथ भी ये रिएक्शन करता है। कौन, पेंटाप्राजोल। तो इस कहने का मतलब जो पेंटाप्रोजोल है, फेनिटोइन है, पेंटाप्रोजोल है, इनको किसी भी दूसरी ड्रग के साथ में मिक्स नहीं करना चाहिए, ठीक है। ये किसके साथ सूटेबल है, नॉर्मल सलाइन के साथ में इसको मिक्स कर सकते हैं, नॉर्मल सलाइन के साथ इसको मिक्स कर सकते हैं, और इसको भी नॉर्मल सलाइन के एनएस के साथ मिक्स कर सकते हैं, और डिस्टिल वाटर के साथ में इसे मिक्स कर सकते हैं। इसको भी डिस्टिल वाटर के साथ में अपन मिक्स कर सकते हैं। बाकी इन मेडिसिन के साथ में इसे अपन मिक्स नहीं कर सकते हैं। नेक्स्ट बाय मैं आपको नेक्स्ट में बता देता हूं आपको। देखो यहाँ पर नेक्स्ट बात करें अपन, बात करें अपन यहाँ पर केसीएल की, तो केसीएल जो है, केसीएल को हम नॉर्मल सलाइन और डीएनएस के साथ भी हम उसे दे सकते हैं, ठीक है। केसीएल जो कंपेटेबल है नॉर्मल सलाइन के साथ में हम दे सकते हैं और डीएनएस के साथ में हम दे सकते हैं। यहाँ पर बात करें अपन एम्फोटेरिसिन बी की, ठीक है। जो एम्फोटेरिसिन बी है, जो एम्फोटेरिसिन बी है, इसे हम डेक्सट्रोज यानी डेक्सट्रोज 5% में इसे अपन देते हैं। ध्यान रख लेना दोस्तों, यहाँ पर पहले एक बार AIIMS में क्वेश्चन पूछा हुआ है। तो जो डेक्सट्रोज है इसको किसके साथ में देते हैं अपन, एम्फोटेरिसिन बी को। एम्फोटेरिसिन जो बी है, एम्फोटेरिसिन टेरिसिन बी, इसको अपन किसके साथ में देते हैं, इसको अपन देते हैं किसके साथ में देते हैं, इसको अपन डी डेक्सट्रोज 5% के साथ में इसे अपन देते हैं। जो डेक्सट्रोज है उसके साथ में 5% के साथ में इसे अपन देते हैं, ठीक है। 5% के साथ में इसे देते हैं, किस, किसके साथ में देते हैं इसे अपन, 5% के साथ में इसे अपन देते हैं, ठीक है। नेक्स्ट बात कर लेते हैं अपन, अब ये किससे साथ में रिएक्ट करता है, ये आप रिएक्शन किसके साथ में करता है, रिएक्शन की बात करें अपन, रिएक्शन की यानी किसके साथ में ये रिएक्शन करता है, तो ये रिएक्शन करता है नॉर्मल सलाइन, नॉर्मल सलाइन, ठीक है, ध्यान रख लेना, नॉर्मल सलाइन के साथ में ये रिएक्ट करता है, सॉरी नॉर्मल सलाइन के साथ में क्या करता है, ये रिएक्ट करता है। तो कभी भी हम इसे नॉर्मल सलाइन के साथ में हमें इसे नहीं देना होता है। किसको, एम्फोटेरिसिन बी को। इसको घोलने के लिए अपन किसको यूज करेंगे, इसको डिसोल्व करने के लिए अपन यूज करेंगे, वो करेंगे डिस्टिल्ड वाटर, ठीक है। डिस्टिल्ड वाटर को अपन यूज करेंगे किसको, इसको घोलने के लिए, एम्फोटेरिसिन बी को घोलने के लिए, और नॉर्मल सलाइन को अपन कतई यूज नहीं करेंगे। तो नेक्स्ट एचसीक्यू, जो एचसीक्यू यानी कि हाइड्रोक्सीक्लोरोक्विन, जो इसका इंजेक्शन आता है, इंजेक्शन आता है एचसीक्यू का, इंजेक्शन एचसीक्यू का आता है, ये किसके साथ में कंपेटेबल है, 5% डेक्सट्रोज, यानी कि हम जो एचसीक्यू इंजेक्शन है, एचसीक्यू जो इंजेक्शन है ये किसके साथ में देंगे अपन, 5% डेक्सट्रोज के साथ में इसे अपन देते हैं। किसके साथ में, 5% डेक्सट्रोज के साथ में इसे अपन देते हैं। नेक्स्ट बात करें अपन मॉर्फिन, जो मॉर्फिन का इंजेक्शन होता है इसे भी अपन 5% डेक्सट्रोज के साथ में देते हैं। ये ध्यान रख लेना, आपको क्वेश्चन पूछा जा सकता है कि मॉर्फिन किसके साथ में कंपेटेबल है, तो ये 5% डेक्सट्रोज के साथ में ये कंपेटेबल है। बात करें अपन एसटीके, एसटीके का मतलब होता है, अ, स्ट्रेप्टोकाइनेज, यानी कि क्या होता है एसटीके यानी स्ट्रेप्टो, स्ट्रेप्टोकाइनेज। ये इंजेक्शन किसके साथ में देते हैं, ये इंजेक्शन हम नॉर्मल सलाइन के साथ में इसको अपन देते हैं। तो आपके कंसेप्ट क्लियर हो गए होंगे कि कौन सा इंजेक्शन किसके साथ में देते हैं और कौन सा इंजेक्शन किसके साथ में रिएक्ट करता है। अब मैं आपको कुछ मेडिसिन और जो इनके इमेजेस में आपको दिखा देता हूं, क्योंकि एग्जाम में आपसे इमेजेस भी क्वेश्चन पूछे जा सकते हैं। मैं आपको इमेजेस दिखा देता हूं इसके, आपको जो इमेजेस है मैं दिखा देता हूं। देखो बात करें यहाँ पर, ये देखो ये दिख रहा होगा आपको, ये है पेंटाप्रोजोल इंजेक्शन। तो इसको किसके साथ में डिजोल्व करते हैं अपन, नॉर्मल, इसको किसमें साथ में डिजोल्व करते हैं अपन, नॉर्मल सलाइन और डिस्टिल वाटर के साथ में। ये जो बीसीजी है इसको किसके साथ में डिजोल्व करते हैं, नॉर्मल सलाइन के साथ में, ठीक है, नॉर्मल सलाइन के साथ में। केसीएल है इसको किसके साथ में डिजोल्व करते हैं, नॉर्मल सलाइन के साथ में। मॉर्फिन डेक्सट्रोज 5% के साथ में, जो डी फाइव के साथ में डिजोल्व करते हैं। स्ट्रेप्टोकाइनेज नॉर्मल सलाइन के साथ में, ठीक है, नॉर्मल सलाइन के साथ में। ये ऐसा है जो बोतल है ये है डेक्सट्रोज का। अब मैं कुछ और मेडिसिन आपको बता रहा हूं जो डिफरेंट डिफरेंट उनका इंटरेक्शन होता है बॉडी के अंदर, तो मैं दिखा देता हूं आपको वो कौन सी मेडिसिन है। देखो ये एक मैनिटोल है, यहाँ पर एक चीज और मैं बताता हूँ, जो मैनिटोल मेडिसिन है, ये मैनिटोल है, मैनिटोल ये भी सभी मेडिसिन के साथ में रिएक्ट करती है। यानी कि अगर आपको इसको फेनिटोइन के साथ में आपने दिया, फेनिटोइन के साथ में अगर आप दोगे तो ये रिएक्ट करेगी, यानी कि एक कहने का मतलब ये दोनों क्या हो जाएगा, प्रेसिपिटेट हो जाएगा। अगर इसको आपने मैनिटोल को अगर आपने आरएल या फिर डेक्सट्रोज के साथ में दिया, डेक्सट्रोज के साथ में अब आपने दिया तो इसके साथ भी ये क्या हो जाती है, प्रेसिपिटेट, प्रेसिपिटेट, प्रेसिपिटेट हो जाती है। इसके साथ भी क्या हो जाती है, प्रेसिपिटेट हो जाती है। तो इसको हम नॉर्मल यानी कि एनएस के साथ में हम इसे कंपेटेबल है और नॉर्मल सलाइन के साथ में ये कंपेटेबल है, यानी कि इन मेडिसिन के साथ में ये प्रेसिपिटेट होती है। बात कर लेते हैं नेक्स्ट में आपको कुछ और मेडिसिन दिखा देता हूं। देखो अब यहां पर जो बात कर रहा हूं ये, ये जो है देखो ये अपन बात करें इंटरेक्शन वाली, ये अपन इंटरेक्शन की बात करें तो ये देखो पेनिसिलिन जी है, इसको अमाइनोग्लाइकोसाइड के साथ में नहीं देना चाहिए, यानी कि एक दूसरे से क्या है ये इंटरेक्ट है, यानी कि ये एक दूसरे के साथ में क्या है कंपेटेबल नहीं है। ये से बात करें अपन not compatible, not compatible, not compatible, ठीक है। हेपेरिन जेंटामाइसिन के साथ में कंपेटेबल नहीं है। अगर आप हेपेरिन को अगर लगा रहे हैं और सेमी सिरिंज से अगर आप जेंटामाइसिन लगा रहे हैं तो यहाँ पर आपको कंपेटेबल नहीं है। नेक्स्ट बात करें अपन नॉर एड्रेनलिन, ये भी सोडियम बाइकार्बोनेट के साथ में कंपेटेबल नहीं है। कहने का मतलब अगर आप सोडियम बाइकार्बोनेट और नॉर एड्रेनलिन एक ही सिरिंज को यूज कर रहे हैं तो ये बिल्कुल भी कंपेटेबल नहीं है। नेक्स्ट बात कर लेते हैं अपन टेट्रासाइक्लिन और आयरन, ये दोनों भी एक दूसरे के कंपेटेबल नहीं है, यानी कि अगर आप टेट्रासाइक्लिन लगा रहे हो और आयरन लगा रहे हैं तो ये दोनों कंपेटेबल नहीं है, एक दूसरे के ये कंपेटेबल नहीं है। बात कर लेते हैं और कुछ मेडिसिन जो मैं बता देता हूं। ये है इन, ये है इन ये इन वीवो। इन वीवो का मतलब जानते हो, यानी कि बॉडी के अंदर अगर आप कोई पेशेंट अगर ले रहा है और उसको अगर ये दवाएं देते हैं तो क्या उसका इफेक्ट होगा। अगर कोई पेशेंट लिथियम ले रहा है तो डायूरेटिक अगर देंगे तो इसकी वजह से क्या होगा, उसकी बॉडी के अंदर टॉक्सिसिटी हो जाएगी, तो लिथियम वाले पेशेंट को डायूरेटिक नहीं देना चाहिए। बात कर लेते हैं नेक्स्ट, अगर कोई पेशेंट कैसियल ले रहा है तो स्पायरोलैक्टोन उसको नहीं देना चाहिए, क्योंकि स्पायरोलैक्टोन देने की वजह से क्या होता है, पोटेशियम की टॉक्सिसिटी बढ़ जाती है। अगर कोई पेशेंट मेट्रोनिडाजोल ले रहा है तो उसको क्या है, एल्कोहल से बचना चाहिए। अगर उसने एल्कोहल लिया है तो इसके साथ में ड्रग इंटरेक्शन होने के चांसेस होते हैं और पेशेंट की डेथ भी हो सकती है। कोई पेशेंट एस्प्रिन ले रहा है तो वारफरिन उसके साथ में नहीं देना चाहिए। एस्प्रिन और वारफरिन दोनों साथ लेगा तो ब्लीडिंग के चांसेस बढ़ जाएंगे। नेक्स्ट, आइसोनियाजिड और ओसीपी। अगर कोई पेशेंट आइसोनियाजिड ले रहा है और ओरल कॉन्ट्रासेप्टिव भी ले रहा है तो ये दोनों साथ में नहीं लेना चाहिए, क्योंकि ओसीपी जो ड्रग है इनका इफेक्टिवनेस था कम हो जाती है, यानी कि कहने का मतलब ओसीपी ये दोनों एक दूसरे से इंटरेक्ट करती है। ओसीपी का मतलब होता है ओरल कॉन्ट्रासेप्टिव, ध्यान रख लेना, ओरल कॉन्ट्रा कॉन्ट्रासेप्टिव, ठीक है, ओरल कॉन्ट्रासेप्टिव। तो ये दोनों साथ में नहीं लेना चाहिए क्योंकि ड्रग्स की पोटेंसी कम हो जाती है। अब मैं आपको एक क्वेश्चन बताऊंगा जो इमेज बेस्ड क्वेश्चन है, जो दिल्ली AIIMS में पहले पूछा हुआ था। ऐसे ड्रग्स के क्वेश्चन पूछे जाते हैं। मैं आपको क्वेश्चन दिखाने वाला हूं। देखो ये क्वेश्चन है, ये क्वेश्चन है, ये पहले दिल्ली AIIMS में क्वेश्चन पूछा हुआ है। यहाँ पर देखो, आप देखो फेनिटोइन है और किसके साथ में दिया है, डीएनएस के साथ में। तो बताओ इसके साथ कंपेटेबल है या नहीं है? ये कंपेटेबल नहीं है, क्योंकि मैंने आपको अभी बताया था कि जो फेनिटोइन है ये किसी भी डेक्सट्रोज और इनके साथ में ये कंपेटेबल नहीं है। ये सिर्फ कंपेटेबल है किसके साथ में, एनएस के साथ में कंपेटेबल है, और किसके साथ में ये, ये कंपेटेबल है डिस्टिल्ड, डिस्टिल्ड वाटर के साथ में, ठीक है। एम्फोटेरिसिन बी नॉर्मल सलाइन मैंने अभी बताया था, इसके साथ में ये क्या है, कंपेटेबल नहीं है। एम्फोटेरिसिन बी किसके साथ में कंपेटेबल है, डी फाइव के साथ में, ठीक है। और ये क्या है, इंट्रालिपिड, ठीक है। इंट्रालिपिड किसके साथ में, एमवीआई। तो ये इसके साथ में कंपेटेबल है। क्या इसके साथ में ये कंपेटेबल है? देखो इसका एक रीजन मैं आपको बताता हूं कि जो इंट्रालिपिड होते हैं ये क्या होते हैं, फोटो, ये क्या है कि जो लाइट होती है लाइट को एब्जॉर्ब कर लेते हैं और इनके अंदर चेंजेज आ जाते हैं, डीऑक्सीजनेशन इनका हो जाता है, डीनेचुरेशन हो जाता है, सॉरी डीनेचुरेशन हो जाता है किसका, इंट्रालिपिड्स का। तो हम क्या है, इसमें क्या होता है कि हम एमवीआई मिला दिया जाता है। क्या मिला दिया जाता है, एमवीआई। एमवीआई मिलाने से क्या होता है, यानी कि मल्टीविटामिन मिलाने से इसका कलर क्या होता है, येलोइश, येलोइश और डार्क हो जाता है। क्या हो जाता है, येलोइश और डार्क हो जाता है। जब येलोइश और डार्क हो जाएगा तो ये इससे क्या है कि ये फोटोटॉक्सिसिटी नहीं करेगा, ये क्या है, फोटोटॉक्सिक नहीं होगा और इजी वे से क्या है पेशेंट के अंदर चला जाएगा। यानी कि फोटोटॉक्सिक का मतलब बात करें अपन, यानी कि जैसे बोतल से आपने आईवी सेट से पेशेंट को लगाया है तो जो भी लाइट उसको एक्सपोज करती है तो उसकी वजह से चेंजेज हो जाता है, कौन, इंट्रालिपिड्स। तो हम इसमें क्या मिलाए जाते हैं, इसमें एमवीआई को मिलाया जाता है, तो ये इसके साथ में कंपेटेबल है। तो आपसे ऐसे एग्जाम के अंदर क्वेश्चन पूछे जा सकते हैं। तो दोस्तों अगर आपको वीडियो अच्छा लगा तो वीडियो को लाइक कर दीजिएगा और शेयर और सब्सक्राइब जरूर कर दीजिएगा। अगर आपके कोई भी डाउट है तो आप कमेंट बॉक्स में लिख सकते हैं, मैं आपके डाउट को क्लियर करने का हर संभव प्रयास करूंगा। आप लेकिन इस वीडियो को जरूर देख लीजिएगा क्योंकि NORCET के अंदर यहां से एग्जाम में क्वेश्चन पूछा जरूर जाएगा। तो मिलेंगे नेक्स्ट क्लास में, तब तक के लिए धन्यवाद।